फाइनली दोस्तों, इग्नू की तरफ से फिर से एक बुरी खबर आ चुके हैं आप सभी के लिए। तो इस खबर को देखने के लिए पूरी अपडेट को ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। जैसे कि पता है दोस्तों, हम आपको हमेशा देते हैं इग्नू से रिलेटेड पल पल खबर, जो आपको कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलता। दोस्तों, यह बुरी खबर आप सभी के एग्जामिनेशन को लेकर है, तो आप पूरा का पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। उससे पहले यहाँ पर कुछ एक नए नोटिफिकेशन आया है, जिसे स्क्रीन पर देख पा रहे। इस नोटिफिकेशन की ओर एक नज़र डालते हैं, फिर उस बुरी खबर की ओर रूबरू करेंगे। दोस्तों, ये जो है, जो पोएट्री हुए थे, उसका कंपटीशन हुए थे, उसका रिजल्ट जो है डिक्लेयर कर दिया गया है। तो वो जो रिजल्ट है दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर कंपटीशन जो है रिजल्ट है वो आ चुका है। तो यहाँ पर सबसे पहला यहाँ पर बताना चाहेंगे कि विनर जो सर्टिफिकेट है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड को दिया जाएगा, हिंदी और इंग्लिश में तीनों को दिया जाएगा। तो सबसे फर्स्ट जो पोजीशन रखा गया है हिंदी पोएट्री में, यहाँ पर देख पा रहे हैं दोस्तों फर्स्ट पोजीशन। तो यहाँ पर जो है इस कैंडिडेट जो है और इनरोलमेंट नंबर इतना है, जो कि दिल्ली एनसीआर दिल्ली वन से बिलोंग करते हैं, इनको सबसे फर्स्ट पोजीशन पर दिया गया हिंदी में। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों दूसरे पोजीशन में, तो सेकंड पोजीशन देख पा रहे हैं अनु जी को दिया गया है। यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर इतना है, यह पीएचडी स्कॉलर यहाँ पर है पीएचडी के लिए, और यह भी न्यू दिल्ली से ही बिलोंग करते हैं, यह सेकेंड पोजीशन पर। वहीं पर दोस्तों बात करते हैं तो यहाँ पर थर्ड पोजीशन में, तो थर्ड पोजीशन के लिए यहाँ पर दिया गया है दोस्तों हनी का देख पा रहे हैं, इनका भी इनरोलमेंट नंबर इतना है, आरसी जो अहमदाबाद से यह बिलोंग करते हैं, इनको थर्ड पोजीशन पर रखा गया। ये जो है दोस्तों यहाँ पर बताना चाहेंगे यह जो थर्ड पोजीशन में। वहीं पर दोस्तों अगली जो है इंग्लिश वाले पर देखा जाए तो यहाँ पर प्रियंका महेश कुमार को दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों प्रियंका महेश कुमार को दिया गया है दोस्तों, इनरोलमेंट नंबर इतना है। ये जो एम ए एम ए का स्टूडेंट है आरसी दिल्ली जो है टू से, तो इनको जो है दिया गया इंग्लिश पोएट्री के लिए। वहीं पर दोस्तों जो सेकंड पोजीशन यहाँ पर देख पा रहे हैं, इनको दिया गया है और यह इनरोलमेंट नंबर इतना है, यह पॉलिटिकल साइंस से बिलोंग करते श्रीनगर से। वहीं पर बात करते हैं दोस्तों थर्ड पोजीशन, तो मुकेश मुकेश जी को यहाँ पर दिया गया, मुकेश चंद्रा राणा को दिया गया, इनरोलमेंट नंबर इतना है दोस्तों, फाइनल ईयर के स्टूडेंट है बीएससी का। ये जो है भुवनेश्वर के स्टूडेंट है जो कि यहाँ पर थर्ड पोजीशन में दिया गया। तो यहाँ पर तीनों का तीनों तीन जो है पोजीशन इंग्लिश में और तीन पोजीशन हिंदी के जो जो कविता लिखने के लिए जो कंपटीशन हुआ था, फाइनली उसका दोस्तों रिजल्ट जारी कर दिया गया। अब चलते हैं दोस्तों बुरी खबर की ओर। बुरी खबर यह है दोस्तों कि आप सभी का जो है इग्नू का जो है एग्जामिनेशन फॉर्म का भरने का जो वेबसाइट है वो फाइनली फिर से शट डाउन कर दिया गया है। आप नीचे कमेंट करें कि इस प्रकार से क्या आपके पास भी इसी प्रकार से मैसेज आ रहे हैं या आपके पास वेबसाइट खुल रहे। नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। ये रात से ही ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों, ये पहली दफ़ा नहीं हुआ है दोस्तों। बताना चाहेंगे कि हमेशा जो है इग्नू के ऑफिशियली जो वेबसाइट है कुछ ना कुछ हमेशा जो दिक्कत आते ही रहते हैं। कितनों बार रिलोड कर ले, यहाँ पर जो है इसकी साइट को फिर से शट डाउन कर दिया गया। यहाँ पर से भी अगर आप एग्जामिनेशन फॉर्म को भरना चाहेंगे तो भी यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर भर नहीं पाएंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं इसकी जो एग्जामिनेशन फॉर्म भरने वाली जो है यूआरएल फिर से यहाँ पर जो है ऑफलाइन मोड में चला गया है। तो आप सभी चिंता बिल्कुल भी ना करें, थोड़ी सी वेट करें, एक घंटा दो घंटे के बाद आप ज़रूर वेट करें, आपको फिर से खुल जाएंगे। और जैसे खुलेंगे दोस्तों वैसे हम आपको वीडियो बनाकर आप तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचा देंगे, क्योंकि अभी तमाम बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि अभी भी अपने अपने एग्जामिनेशन फॉर्म को नहीं भर सके हैं। तो वे सभी से विद्यार्थी से आग्रह करते हैं कि जैसे विद्य जैसे ही एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वेबसाइट खुले वैसे ही सभी विद्यार्थियों जो दोस्तों आप सभी एग्जामिनेशन फॉर्म को जरूर भर लें। लास्ट डेट का इंतज़ार ना करें। अगर कोई भी दिक्कत ना हो, ना ही पैसा का प्रॉब्लम है, ना ही किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम है, तो आप अपने लास्ट डेट का बिल्कुल भी वेट ना करें, क्योंकि इग्नू का वेबसाइट कब चल पड़ती है, कब दौड़ पड़ती है, कब स्मूथ चलने लगता है, कब डेड हो जाती है, पता ही नहीं चलता। इसीलिए दोस्तों आप सभी से आग्रह करते हैं जरूर इसकी बात को मान। तो ये एक बड़ी अपडेट है दोस्तों कि आप सभी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे होंगे जो विद्यार्थी फॉर्म भर रहे थे और उनको अपडेट नहीं मिल पा रहा था। तो हमारे तरफ से अपडेट जरूर मिल गया मिल गया दोस्तों। शाम तक आशा करते हैं कि शाम तक यह वेबसाइट ठीक ठाक हो जाएगा। मिलते हैं दोस्तों इसी प्रकार से इग्नू से रिलेटेड पल पल खबर जानने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा और जुड़ जाइएगा आने वाला हर प्रकार का वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं दोस्तों कोई नई वीडियो के साथ, कोई नई जानकारी के साथ।